STET 2019 शिक्षक बहाली संबंधित बड़ा अपडेट, फॉर्म भरने की तिथि में हो सकता है विस्तार। शिक्षा सुधार रोजगार आपको आज बड़ी खबर से रूबरू करा रहा है कि STET 2019 पीड़ित अभ्यर्थियों की लड़ाई समाप्त नहीं हुई और आज भी शिक्षा विभाग में शिक्षा सुधार रोजगार का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा है और सरकार से ये गुहार लगाई जा रही है कि फॉर्म भरने की तिथि में विस्तार किया जाए, साथ में उम्र सीमा और विषय अनिवार्यता विवाद पर भी समाधान किया जाए। आपको बता दें कि बिहार में बाढ़ जैसे हालात हैं और बिहार के बाढ़ जैसे हालात को देखते हुए सरकार को ये चाहिए कि फॉर्म भरने के लिए कम से कम 15 अक्टूबर तक का समय निर्धारित किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि पिछले दिनों पटना सहित पूरे बिहार में रेड अलर्ट जारी था और पटना के हालात ऐसे हैं कि 30 सितंबर से 3 अक्टूबर के बीच में जो फॉर्म भरने की तिथि निर्धारित की गई थी, इस तिथि में ना ही पटना में बिजली थी और ना ही पानी की कमी, जिस कारण से लोग फॉर्म नहीं भर पाए हैं। अभ्यर्थी अब बहुत परेशान है। अभ्यर्थियों का कहना है कि जब बिजली ही नहीं थी और बाढ़ जैसे हालात थे, ऐसे में फॉर्म हम भर नहीं पाए और शिक्षा विभाग को चाहिए कि तिथि में विस्तार करें। साथ में शिक्षा सुधार रोजगार की तरफ से प्रतिनिधिमंडल पहुंचा है शिक्षा विभाग में और हमारा ये मांग है कि विषय अनिवार्यता और उम्र सीमा विवाद का समाधान हो, क्योंकि पिछले दिनों बैठक होने वाली थी पटना गांधी मैदान में, पर आपको पता है कि बिहार के हालात ऐसे हैं और ख़ासकर पटना के हालात ऐसे हैं कि अभ्यर्थी पटना नहीं पहुंच सकते हैं। ऐसे में आज हम आपको बड़ा अपडेट दे रहे हैं। अपडेट ये है कि शिक्षा सुधार रोजगार का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा है शिक्षा विभाग में और सचिवालय में पहुंचकर हमारे तरफ से ये मांग रखी जा रही है कि तिथि में विस्तार हो, बाढ़ जैसे हालात हैं इसलिए 15 अक्टूबर तक तिथि में विस्तार हो। साथ में उम्र सीमा विवाद और विषय अनिवार्यता विवाद को भी सुलझाया जाए, क्योंकि 10 वर्षों की छूट मिली है 2019 शिक्षक बहाली में अभ्यर्थियों को, जो 2017 तक टीईटी पास हैं उनको, ऐसे में STET 2019 में भी ये छूट मिलनी चाहिए। अभ्यर्थी जो पटना गांधी मैदान में बैठक के लिए आने वाले थे वो आतुर है, पर शिक्षा सुधार रोजगार आपको ये आश्वासन देता है कि हम सचिवालय से लेकर शिक्षा विभाग तक आपकी बात पहुंचा रहे हैं। अगर शिक्षा विभाग ने अभ्यर्थियों की बात नहीं मानी तो होगा बड़ा आंदोलन और शिक्षा सुधार रोजगार के बैनर तले बड़ा आंदोलन होगा, क्योंकि शिक्षा विभाग को ये सोचना चाहिए जब 2017 उससे पहले के टीईटी में 10 साल उम्र सीमा की छूट मिली है तो अभ्यर्थी जो 2019 STET पीड़ित है उनको क्यों नहीं। प्रारंभिक शिक्षक नियोजन में ट्रेड को उम्र में 10 वर्ष की छूट, ये आज के अखबार की खबर है। और इस अखबार से STET पीड़ित अभ्यर्थियों में हलचल है कि जब 10 वर्ष की छूट दिया जा रहा है शिक्षक बहाली 2019 में, तो STET 2019 फॉर्म भरने में ये अनियमितता क्यों? दूसरी बड़ी खबर है कि नियोजन की जो तारीख है, समय अवधि है, उसको सरकार बढ़ाना चाहती है और इसके बढ़ने के आसार हैं। तो जब आप नियोजन प्रक्रिया की तारीखों को बढ़ा सकते हैं, जबकि 17 अक्टूबर तक ये तारीख है नियोजन प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की, ऐसे में STET 2019 के अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने में भी छूट मिलनी चाहिए और तिथि में विस्तार होना चाहिए। क्या बाढ़ सिर्फ नियोजन प्रक्रिया के अभ्यर्थियों के लिए है, STET पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए नहीं है? सरकार दोहरी नीति अपना रही है, सौतेला व्यवहार अपना रही है STET 2019 पीड़ितों के साथ। शिक्षा सुधार रोजगार STET पीड़ित अभ्यर्थियों के साथ है। और अभी जो आपके स्क्रीन पर खबर है आप देख सकते हैं, शिक्षक नियोजन 2019 समय अवधि बढ़ेगी पर STET पीड़ित अभ्यर्थियों के साथ इंसाफ कैसे होगा? अब देखना ये होगा कि शिक्षा विभाग इस पर क्या कदम उठाती है, पर अनुमान ये है कि 15 अक्टूबर तक फॉर्म भरने की तिथि में विस्तार होगा। अभी तक शिक्षा विभाग ने STET 2019 का सिलेबस भी जारी नहीं किया। इस पर अभ्यर्थी में रोष है कि जब सिलेबस ही नहीं है तो परीक्षा कैसी। आनंद किशोर जो पटना के आयुक्त भी हैं और साथ में शिक्षा विभाग बीएसईबी बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं, उनको सोचना चाहिए कि पटना के ऐसे हालात हैं तो पूरे बिहार में क्या-क्या हालात होंगे। ऐसे में अब अभ्यर्थी असमंजस में हैं और फॉर्म भरने की तिथि को लेकर विस्तार संबंधित मांगों को लेकर शिक्षा सुधार के पास कई फोन आए और हमने ये तय किया कि आज शिक्षा विभाग सचिवालय में पहुंचकर हम अपनी बात रखेंगे। अगले 2-3 घंटों में ये साफ हो जाएगा सरकार की तरफ से कि तिथि में विस्तार होगा या नहीं। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ, बने रहिए हमारे साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।